हेलो दोस्तों वेलकम बैक तौर इन ब्लैक जैसा कि अब देख पा रहे हैं यह देखें ट्रांसफार्मर है हमारे गाउं का कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बना है था कि यह जल गया था शॉट सर्कीट के वज़े से में भी यह जो भी था इसके अंदर एक्चुल में तो सुबह सुबह यह गाउं के सारे जुजारू लोग इसको उतार के ट्रॉली में डाल रहे हैं फिर यह जायगा फिर इसको जमा करके फिर नया खरीत के लाए जाएगा तो रेजिस्ट्रेशन वगेरा जो भी इसका प्रोसेस होता है सब वो गया चंदा वंदा जो भी था सब कठा कर लिए गाह में चंदा इंडेसेंस की गाहों की तोड़ा थोड़ा पैसे का मदद लिया गया जिससे की इस ट्रांस्वामों को जल से जल लगाया तो जैसा कि आपने देखा ट्रांसफर्मर चला गया अब यह देखिए कलर है अजनता का सिंथेटिक फूड कलर प्रिपरेशन यह ग्रीन कलर है और इसको मिला कर बनाएंगे बलड कलर तो अभी देखिए मैंने रेड कलर को रेड ओरेंज बेसिकली हमने लेना था रेड कलर ले कलर का तो इसको मैंने थोड़ा से एक चमच ले लिया थोड़ा सा पानी में डाला जैसा कि अब देख पार हो इसको मैं चमच से उसको शेक कर देता हूं मिला देता हूं अच्छे से लेकिन यहीं पर रेड कलर बलड नहीं बन सकते नहीं बनाए भी लब लगेगा चलो रेड कर दिए पानी मिला दिया तो रेट बलड बन जाए इसा कुछ नहीं है इसमें थोड़ा बहुत गृम कर और दालना पड़ेगा और शुगर भी डालनी पड़ेगी इसमें चीनी डालना पड़ेगा अधर बैस यह जिसने बलड इस तरीके से रहता है पकड़ता है थोड़ा गा करने जा रहा हूं तो इस तरीके से रेडर ग्रीन काप जो मतलब अनुपात होता है प्रॉपर अनुपात प्रोपर्शन उस तरीके से इसको डाल के तो आप बढ़िया रेड कलर ब्लड कलर बना लेंगे और इसमें चीनी का मिश्रन गोल देंगे तो और सही हो जाएगा तो यह दिक्कत जैसा मैं सुछने होगा तो यह अक्चुल में हम लोग एक वीडियो शूट करने वाले हैं तो इसके लिए हम लोग यह रेड कलर ब्लड कलर तयार कर रहे हैं तो दोखिए दोस्तों यही है फाइनल ब्लड कलर तो आई आयो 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 आपको लग रहा होगा कि अगाने तीखा रहें भी दोस्तों गाह में सूखा पड़ा हुआ था बारिस इतना तेज होगा अंदाजा नहीं था इतना तेज बारिस आया कम से कम 6-7 दिन के बाद बारिस हो रहा है इसके पहले खाली बूदा बादी हो रहा आती है तो यहारीन इसने जांक रहा है आरियो देखिए इतना तेज बारिस कसम सु भाई साब गाह में इसको लाइट का टीवी थी दान की सिचाई करने से बहुत लोगों को लेकिन आद लगर आई इस तरी के सब बारिस एक गंटे हो जागा अरे बारिस गया अरे बारिस चला गया अब क्या होगा दोस्तों अब देखने हैं रात का समय हो गया या यानि शाम का समय हो गया है और यहां पर बड़ी एक दुझगतना हो गया है हमारे साकर्मी सामित्र शाहिल फिश्वकर्मा उरुफ नारद के भाईशिया एक पाड़ी बच्चा दी थी लेकिन वह भी इम्रित गोशी थी पहले से मतलब उमरी भी थी तो उसी को हम लोग यहां पे उसके आंतिम यात्रा में आये थे यानि उसको गाड़ने आये थे तो अंतिम संसकार में आये थे तो थोड़ा सा यह दूखत गठना है खेर जो भी है इसे के साथ मैं वीडियो बंद करता हूं मिलते नेक्स्ट वीडियों बाई